फास बोलनी रनप के चार की पॉइंट में आपको बताने वालों पहला पॉइंट आपको याद रखना है जब भी आप रनप स्टार्ट करेंगे तो जब आपको बॉड़ी एंगल है एक आपको हलका सा लीन फोरवर्ड होना चाहिए आपको बहुत एकदम स्टेट खड़े हो क बच्चे हाथ लाते यह नहीं करना आपको आपके जो एल्बो वह फिक्स रहेगा और यहां से जो आपका शोल्डर से मुवेंट आगी आपको शोल्डर मूव करेगा तीसरा पुमिट आपको याद रखना है जो आपका रनप है वह एक दिमिक में होना चीए यह नहीं होना दिरे स्टार्ट करेंगे ग्रेज्वाली बिल्ड करते वें चले जाए चोथी चीज़ जरूर याद रखनी है एक आपको जो भी आपका रनप का स्पोर्ट है वह फिक्स रहना चाहिए अगर आप 20 कदम से भाग रहे हैं तो 20 स्टेप पर ही रहे हैं से हमेशा स्टार्ट ले